हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। जैसा कि मैंने आपको कल एक स्ट्रेटजी बताई थी mppsc pre के लिए और मैंने आपको बताया था कि हम नए नए कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं, तो उस कोर्स का एक पहला वीडियो ये है। यहाँ ये हम ज़िले वाइज पढ़ने वाले हैं। आप देख सकते हैं किस तरीके का मैप और फ्लो चार्ट का मैं यूज़ कर रही हूँ। इन मैप से क्या होगा कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। आपको बहुत ध्यान से वीडियो बनाना है। अगर आप चाहें तो यहीं के हैं या अपना नोट्स भी बनाइए। क्या है कि पूरे ज़िले की आपको एक साथ जानकारी मिल जाएगी। और आपने देखा होगा कि नॉर्मली पूछते हैं ये किस ज़िले से संबंधित है, यहाँ पे क्या होता है। तो ये एक अगर हम ज़िले वाइज जानकारी पढ़ लेंगे ना तो हमको पूरा का पूरा उस क्षेत्र के बारे में एक ज़िले से ही, हाँ, पूरा का पूरा मध्य प्रदेश जो बावन ज़िलों से बना हुआ है, हर ज़िले के बारे में हम जानकारी प्राप्त कर लेते हैं तो हमारा मध्य प्रदेश अस्सी प्रतिशत कवर हो जाता है। मैंने आठ दस बुक्स से छाँट छाँट के और गूगल से छाँट छाँट के क्वेश्चंस लिए हैं इसमें, और ताकि आपको, क्योंकि एक बुक में संपूर्ण नहीं होता है, कि ताकि आपको एक जगह पर पूरा का पूरा जिले वाइज जानकारी मिल जाए। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट जरूर कीजिएगा। कमेंट से ये होता है कि हमको मोटिवेशन मिलता है कि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं। इसके अलावा हमको ये भी जानकारी मिलती है, आपका नाम आता है तो हमको ये पता चलता है कि हमारे जो वीडियो हैं वो कौन-कौन देख रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए अलीराजपुर, अलीराजपुर का सबसे पहले नाम किस लिए जाना जाता है? अलीराजपुर का सबसे पहले नाम जाना जाता है निरक्षर जिला। सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में अगर कोई निरक्षर जिला है तो वो अलीराजपुर ही है। अलीराजपुर ही। इस अलीराजपुर जो है वो किस किस तहसील से मिलके बना होता है? तो ये है आपकी कट्ठीवाड़ा, लखमनी, अलीराजपुर, अलीराजपुर और जोबट और भाबरा, इन तहसीलों से मिलकर ये बना होता है। कौन कौन सी? कट्ठीवाड़ा, जोबट, लखमनी, अलीराजपुर और भावरा। पहले अलीराजपुर झाबुआ का ही एक हिस्सा था, लेकिन अभी दो हज़ार आठ में ये झाबुआ से अलग हो गया और अलीराजपुर एक अलग ज़िला बन गया। अब अलीराजपुर का देखिए ये कुछ मैप में इस तरीके का लगता है। अगर हम देखें हमारे मध्य प्रदेश के मैप में अलीराजपुर कहाँ है, तो मध्य प्रदेश के मैप में अलीराजपुर यहाँ पे है। यहाँ ये यहाँ पे झाबुआ है, झाबुआ से अलग होकर ये अलीराजपुर बन गया है। तो आपको समझ में आ गया है कि मैप में कहाँ पे है। इंदौर संभाग में ये आता है और अलीराजपुर को झाबुआ से अलग होकर बनाया है। और मैप में देखिए आप कहाँ पर है, ये पश्चिम में जो हमारे मैप का ये जो पश्चिमी क्षेत्र है वहाँ पर ये अलीराजपुर है। तो आपको अभी लोकेशन पता चल गई है अलीराजपुर की कहाँ पे, अगर मैप से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है। अब हम फिर इस पे आते हैं। अब अब ये जो अलग-अलग तहसीलें हैं इनके बारे में हम पढ़ते हैं। सबसे पहली है जोबट तहसील। जोबट तहसील में ही मान परियोजना का उद्घाटन हुआ है। मान परियोजना का उद्घाटन कहाँ पे हुआ है? जोबट तहसील में हुआ है। और जोबट तहसील कहाँ है? अलीराजपुर में है। और कब हुआ इसका उद्घाटन? इसका उद्घाटन दो हज़ार।
सात में हुआ था। और ये जो है नर्मदा के प्रवाह क्षेत्र जो है वहाँ पे मान परियोजना का उद्घाटन हुआ। अगला है कट्ठीवाड़ा। कट्ठीवाड़ा यहाँ पे एक प्रस्तावित अभ्यारण्य है। जो जो कट्ठीवाड़ा क्षेत्र है वहाँ पर एक अभ्यारण्य प्रस्तावित है, मतलब यहाँ पे अभ्यारण्य बनेगा। और जो ये कट्ठीवाड़ा है आम के लिए भी प्रसिद्ध है। इसके अलावा यहाँ पे घने जंगल हैं। कट्ठीवाड़ा में क्या है, कट्ठीवाड़ा आम अभ्यारण्य के लिए प्रस्तावित है और आम के लिए प्रसिद्ध है और यहाँ पे घने जंगल हैं। इसके बाद इसकी जो अगर हम देखें सीमा देखें तो देखो ये गुज दो प्रकार की दो सीमाएं इसकी बनती हैं। एक बनती है इसकी झाबुआ की ओर, और झाबुआ की ओर मतलब झाबुआ की ओर ये इस तरह से जाता है। अगर दूसरे प्रदेश की सीमा देखें तो इसकी जो सीमा बनती है वो गुजरात के साथ बनती है। किसके साथ बनती है? गुजरात के साथ बनती है। अलीराजपुर का जो जिला मुख्यालय है वो भगोरिया के लिए प्रसिद्ध है। जो भीलों का नृत्य है भगोरिया, अलीराजपुर उसके लिए भी प्रसिद्ध है। इसके अलावा जो लखमनी तहसील है, लखमनी तहसील के क्या पॉइंट हैं कि लखमनी तहसील में जैन मंदिर है। जैन धर्म से संबंधित मूर्तियां भी यहाँ से उत्खनन हुई। कभी आपको आता है कि जैन मूर्तियों का उत्खनन कहाँ हुआ है और लखमनी आता है या अलीराजपुर जिला आता है तो आपको वो ऑप्शन पर टिक कर देना है। इसके अलावा जो भावरा है अलीराजपुर जिले की, जो भावरा तहसील है, भावरा के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे, चंद्रशेखर आज़ाद नगर इसको नया नाम दिया है। आ, क्योंकि जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी हैं हमारे देश के चंद्रशेखर आज़ाद, उनका जन्म जो है भावरा में ही हुआ था, तो भावरा को इसलिए चंद्रशेखर आज़ाद नगर कहा जाता है। इसका जो नाम है भावरा का, 2007 में इसको आज़ाद नगर कर दिया था। भावरा का नाम चंद्रशेखर आज़ाद नगर कब किया? 2007 में किया। अलीराजपुर से संबंधित और हम कुछ तथ्य पढ़ते हैं कि अलीराजपुर जो है, जो भोपाल रियासत है, उसको भोपावर रियासत बोलते थे, उसका एक हिस्सा था। अलीराजपुर किसका हिस्सा था? भोपावर रियासत का एक हिस्सा था। और यहाँ डोलामाइट खनिज भी पाया जाता है। ये भी आपसे पूछ सकते हैं कि डोलामाइट खनिज कहाँ पाया जाता है, तो अलीराजपुर में ही पाया जाता है। इसके अलावा विक्टोरिया ब्रिस्तारी एक वृक्ष होता है जो स्वास्थ्यवर्धक पेय भीलों की स्वास्थ्यवर्धक पेय भीलों की एक शराब होती है, वो इसी से बनाई जाती है। विक्टोरिया ब्रिस्तारी वृक्ष वो भी अलीराजपुर में ही पाया जाता है। आपको ये फैक्ट भी याद रखना है कि विक्टोरिया ब्रिस्तारी वृक्ष कहाँ पाया जाता है, तो अलीराजपुर में पाया जाता है। इसके बाद ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि आपका अलीराजपुर है, मैप में आपको लोकेशन पता होना चाहिए कौन सा जिला कहाँ पर है। इसके बाद अलीराजपुर में अगर हम प्रथम देखें और सर्वाधिक देखें तो प्रथम आदिवासी खेल विद्यालय कहाँ पर है? अलीराजपुर में। आपसे पूछें कि अलीराजपुर में प्रथम आदिवासी खेल विश्वविद्यालय कहाँ है, तो प्रथम आदिवासी खेल विद्यालय कहाँ पर है, तो प्रथम आदिवासी खेल विद्यालय कहाँ पर है? अलीराजपुर में है। भारत का सबसे न्यूनतम साक्षर जिला है अलीराजपुर। मध्य प्रदेश का तो है तो है ही, और हमारे भारत का भी है। मध्य प्रदेश और भारत का सबसे कम साक्षर जिला या हम बोलें कि न्यूनतम साक्षर जिला या सबसे कम पढ़ा लिखा जिला कौन सा है? अलीराजपुर ही है। अलीराजपुर का अगर साक्षरता का प्रतिशत देखा जाए तो छत्तीस दशमलव एक प्रतिशत है अलीराजपुर का साक्षरता प्रतिशत। तो आपको ये ध्यान रखना है। तो सबसे पहले अलीराजपुर का प्रथम आदिवासी खेल विद्यालय है। भारत का सबसे न्यूनतम साक्षर जिला भी कौन सा? अलीराजपुर है। कितना है? छत्तीस दशमलव एक प्रतिशत। इसके अलावा आपसे पूछे सर्वाधिक एसटी प्रतिशत वाला जिला मतलब अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला, तो वो भी कौन है? अलीराजपुर ही है। सबसे ज़्यादा एसटी, सबसे ज़्यादा अनुसूचित जाति कहाँ रहती हैं? अलीराजपुर में रहती हैं। पहले जब अलीराजपुर नहीं बना था तो हम बोलते थे झाबुआ में रहती हैं, और अब जब हो, क्योंकि 2011 की जनगणना के हुई थी तो उसमें क्या आया है कि अलीराजपुर जो है सबसे ज़्यादा एसटी प्रतिशत वाला जिला है। इसके इसके अलावा सबसे बड़ा प्रकार का आम होता है नूरजहाँ आम, वो भी अलीराजपुर में ही पाया जाता है। तो पहला आदिवासी खेल विद्यालय कहाँ पे है? अलीराजपुर में। भारत का सबसे न्यूनतम साक्षर जिला कौन सा है? अलीराजपुर, छत्तीस दशमलव एक प्रतिशत। सब सर्वाधिक एसटी प्रतिशत वाला जिला कौन है? अलीराजपुर। नूरजहाँ आम जो सबसे बड़ा आकार है वो भी कहाँ है? अलीराजपुर। अब हम अलीराजपुर के बारे में कुछ फैक्ट पढ़ते हैं। अलीराजपुर कहाँ किससे बना है, क्षेत्रफल कितना है, जनघनत्व कितना है, वो पढ़ लेते हैं। वैसे पर्टिकुलर एक ज़िले का जनसंख्या आपसे नहीं पूछी जाती है, लेकिन अगर आपसे मेंस में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो आपके लिए ये डाटा इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो झाबुआ से पृथक होकर 14 मई 2008 में अलीराजपुर जिला बना था। अलीराजपुर कब बना? झाबुआ से अलग होकर 14 मई 2008 में अलीराजपुर जिला बना। अलीराजपुर जिले का क्षेत्रफल कितना है? तीन हजार एक सौ बयासी वर्ग किलोमीटर अलीराजपुर जिले का क्षेत्रफल है। इसका जनसंख्या कितनी है? तो इसकी जनसंख्या है सात लाख अट्ठाईस हजार छः सौ सतहत्तर। जनघनत्व कितना है? जनघनत्व है इसका दो सौ उनतीस। लिंगानुपात कितना है? लिंगानुपात अलीराजपुर का एक हज़ार नौ है। और इसकी तहसीलें कौन सी हैं? पांच हैं, अभी मैंने बताई हैं, अलीराजपुर, जोबट, भावरा, कट्ठीवाड़ा, सोंडवा। और इसमें विकास खंड इसमें तीन हैं। और सभी जो क्षेत्र हैं सभी एसटी के हैं। और अगर पिन कोड भी पूछे तो पिन कोड है चार सौ सत्तावन आठ सौ सतासी। नॉर्मली ये नहीं पूछा जाता है, एक नॉलेज के लिए मैंने आपको ये बता दिया है। अब हम कुछ फैक्ट पढ़ते हैं। सत्रह मई दो हज़ार अठारह आठ को, ये डेट जरूर याद रखिएगा, डेट आपसे पूछेंगे। सत्रह मई 2008 को झाबुआ जिले को विभाजित कर अलीराजपुर जिले का गठन किया। अलीराजपुर जिले का जो गठन किया है वो किसको विभाजित करके किया है? झाबुआ जिले को। कब किया है? सत्रह मई 2008 को। अलीराजपुर जो जिला है वो इंदौर संभाग के अंतर्गत आता है। आपको ये भी बहुत अच्छे से याद रखना है कि अलीराजपुर जिला किस संभाग के अंतर्गत आता है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, इंदौर के अंतर्गत आता है। इसमें कौन कौन सी तहसीलें हैं? अलीराजपुर, जोबट, भावरा।
19 वर्ष 2011 के जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार अलीराजपुर भारत और मध्य प्रदेश का सबसे कम साक्षरता वाला जिला है, ये अभी हमने पढ़ा। अलीराजपुर जनजातीय बाहुल्य क्षेत्र है, यहाँ पर अधिकांश भील जाति निवास करती हैं। अभी हमने पढ़ा भगोरिया यहाँ का प्रमुख उत्सव होता है, तो भील जनजाति यहाँ बहुत ज़्यादा निवास करती हैं। अलीराजपुर जिले में उत्खनन में जैन धर्म से संबंधित मूर्तियाँ मिली हैं। ये आपसे पूछा जा सकता है कि जैन धर्म से संबंधित मूर्तियाँ कहाँ से मिली हैं और ये ऑप्शन दे देंगे। यहाँ पे एक कट्ठीवाड़ा अभ्यारण्य, मयूर अभ्यारण्य प्रस्तावित है। अलीराजपुर महुआ के उत्पादन में भी बेस्ट है, सर्वश्रेष्ठ है। महुआ मतलब सबसे ज़्यादा होता है। फ्रेंड्स, अगर आप प्री के लिए नोट्स लेना चाहते हैं, प्री की तैयारी कर रहे हैं या मेंस की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारे प्री और नोट्स को प्रेफर कर सकते हैं। मुख्य परीक्षा के नोट्स जो हैं प्रश्नोत्तर श्रृंखला में हैं, हस्तलिखित हैं और टोटल 40 बुकलेट मिलती हैं। अगर आप सॉल्ड पेपर नहीं लेते, अगर सॉल्ड पेपर लेते हैं तो 48 बुकलेट मिलती हैं मेंस की। इसके साथ आपको 25 व्हाट्सएप के ग्रुप मिलते हैं जहां आपको आंसर राइटिंग कराई जाती है अलग अलग सब्जेक्ट की, घुमा फिरा के क्वेश्चन किस प्रकार पूछे जाते हैं वो दिए जाते हैं। अगर आप हमारे प्री के नोट्स लेते हैं तो प्री के नोट्स के साथ आपको प्री का एक ग्रुप मिलेगा। प्री की आपको 12 फाइल मिलेंगी जिसमें 10 फाइल यूनिट वाइज है, एक प्रैक्टिस सेट है और एक करंट अफेयर का है। तो आप हमारे ये प्री का पैकेज ले सकते हैं। इसके साथ भी आपको एक ग्रुप मिलेगा जो आप ये देख रहे हैं, जिससे मैं आपको ये वीडियो पढ़ा रही हूँ, जिले वाइज जानकारी या कोई और वीडियो मैं पढ़ाती हूँ, ल्यूसेंट पढ़ाती हूँ, या मैं मेरे चैनल पे कोई भी आएगा एनसीईआरटी, तो वो सभी पीडीएफ आपको वहाँ पे उस ग्रुप में निःशुल्क दी जाएंगी। तो अगर आप ये लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे व्हाट्सअप की और telegram ग्रुप की, facebookgroup की लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन हो जाइएगा ताकि आपको इंपॉर्टेंट मटेरियल वहाँ पर मिल सके। आपसे पूछे महुआ उत्पादन में मध्य प्रदेश का प्रथम स्थान है कहाँ, कौन से जिले में है, तो वो है अलीराजपुर में। मध्य प्रदेश का कश्मीर किसको कहा जाता है? कट्ठीवाड़ा को कहा जाता है। याद रखना, मध्य प्रदेश का कश्मीर किसको कहा जाता है? कट्ठीवाड़ा को कहा जाता है। आदिवासी खेल विद्यालय कहाँ पर है? अलीराजपुर में है। यहाँ पे कौन कौन सी परियोजना है? मान परियोजना और जोबट परियोजना। आम की नूरजहाँ प्रजाति यहाँ पे देश विदेश में प्रसिद्ध है, सबसे बड़ा आम। अनुसूचित जनजातीय जनसंख्या प्रतिशत की दृष्टि से भी ये प्रथम है। विश्व का पहला जनजातीय सामुदायिक रेडियो केंद्र चंद्रशेखर आजाद नगर भी यहीं पर है। विक्टोरिया ब्रिज भी यहाँ पे है। जोबट हमने पढ़ा है कि मान परियोजना है, कट्ठीवाड़ा में आम की नूरजहाँ के लिए प्रसिद्ध है। अलीराजपुर भगोरिया नृत्य के लिए प्रसिद्ध है। लखमनी में यहाँ पे जैन मूर्तियाँ प्राप्त हुई थी और चंद्रशेखर आजाद की जन्मभूमि रहा है भावरा। इसके बाद हम एक और नज़र डाल देते हैं, मुख्य तहसीलें कौन कौन सी हैं? भावरा, जोबट, अलीराजपुर। एकमात्र जिला जिसकी सीमा महाराष्ट्र और गुजरात दोनों से लगती है, ये आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि जो अलीराजपुर जिले है उसकी सीमा यहाँ से किससे लग जाएगी? गुजरात से, और नीचे से यहाँ से टच हो जाएगी ये महाराष्ट्र से। तो ये एक एक ट्रिक है कि गुम गया अली, ऐसे आपको याद रखना है, गुम गया अली तो गुजरात, अली से अलीराजपुर, गो से गुजरात हो जाएगा और माँ से महाराष्ट्र हो जाएगा। तो गुम गया अली तो अलीराजपुर की सीमा दो राज्यों से स्पर्श करती है, एक तो गुजरात और एक किससे, महाराष्ट्र से। जो मैंने ट्रिक बताई है उससे आप याद कर लीजिएगा। न्यूनतम साक्षरता वाला जिला है, यहाँ फ्लोराइड युक्त जल की समस्या है। राज्य में सबसे ज़्यादा जनजाति यहीं पे है। अगर आर्थिक देखें चीज़ें तो जोवट मान परियोजना सिंचाई परियोजना यहाँ पे स्थित है। महुआ उत्पादन जिला है। भगोरिया हाट जो है आर्थिक गतिविधियों का प्रमुख केंद्र है। यहाँ की अर्थव्यवस्था में कृषि, मजदूरी, आमों का व्यापार शामिल है और डोलामाइट यहाँ का प्रमुख खनिज है। राजनीति अगर देखें तो ये इंदौर संभाग के अंतर्गत आता है। 17 मई 2008 को झाबुआ से अलग होकर मिला, नया नाम आज़ाद नगर है। जनसंख्या हम पढ़ चुके हैं, साक्षरता है छत्तीस दशमलव एक प्रतिशत। जनसंख्या घनत्व पढ़ चुके हैं। एसटी जनसंख्या सर्वाधिक प्रतिशत वाला जिला है, नवासी प्रतिशत यहाँ की जो साक्षरता है, साक्ष सॉरी जो जनसंख्या है वो नवासी प्रतिशत है। साक्षरता तो बहुत कम है, साक्षरता छत्तीस दशमलव एक प्रतिशत है, लेकिन एसटी जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, कितनी है, नवासी प्रतिशत है। अगर ऐतिहासिक दृष्टि से देखें तो भोपावर एजेंसी को अठारह सौ बयासी में बनाया गया था। स्वतंत्रता से पहले अलीराजपुर मध्य भारतीय एजेंसी के उप विभाग भोपावर एजेंसी के अंतर्गत आता है। भावरा में चंद्रशेखर आज़ाद की जन्मस्थली भी है। अगर हम सांस्कृतिक और पर्यटन की दृष्टि से देखें तो भगोरिया नृत्य में भगोरिया हाट यहाँ पे होता है। पिथौरा चित्रकला यह भील जनजातियों की पारंपरिक चित्रकला है। इसमें दीवारों पर जानवरों और भगवान की चित्रकारी की जाती है। अगला है और फैक्ट देखते हैं, अलीराजपुर भील और भिलाल जनजातियों का रहवास है। महुआ से बने पेय आदिवासियों के खान पान का ये हिस्सा है। काजल रानी मंदिर मठवाड़ा क्षेत्र में है। कट्ठीवाड़ा अफगानी आम की प्रजाति नूर जहां के लिए प्रसिद्ध है। कट्ठीवाड़ा अफगानी आम की प्रजाति किसके लिए प्रसिद्ध है? नूर जहां। ये मैंने बार बार लिखा हुआ है ताकि आपको बार बार याद हो जाए। भीलों के एक छोटा गांव होता है वो फालिया कहलाता है, जो यहीं के लोग कहलाते हैं। पहला आदिवासी खेल विद्यालय भी कहाँ पे है? अलीराजपुर में ही है। अब हम कुछ ऑब्जेक्टिव पढ़ लेते हैं, आप खुद ही से लगाइएगा। अलीराजपुर का गठन कब हुआ था? आप देख सकते हैं चौदह मई 2008, एक जून 2009, पाँच जुलाई 2010, एक मई 2008। तो इसका आंसर हो जाएगा चौदह मई 2008 को अलीराजपुर का झाबुआ से अलग होकर गठन हुआ। अलीराजपुर किस जिले से पृथक किया गया? आंसर हो जाएगा झाबुआ से। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक पश्चिमी बिंदु किस जिले में आता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि मध्य प्रदेश का सर्वाधिक पश्चिमी बिंदु किस जिले में आता है? तो सर्वाधिक पश्चिमी बिंदु जो है अलीराजपुर जिले में आता है। भारत का न्यूनतम साक्षरता जिला कौन सा है? जनगणना 2011 के अनुसार अलीराजपुर है। अलीराजपुर के बारे में गलत कथन बताइए। सबसे पहले इसमें तीन तहसीलें हैं, बिल्कुल राइट है। इसका लिंगानुपात एक हज़ार नौ है जो गत दशक से बारह कम है, ये भी राइट है। आदिवासी बहुल जिला ये भी सही है। यहाँ की साक्षरता दर पचास प्रतिशत से अधिक है, ये बिल्कुल रॉन्ग है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा है कि अलीराजपुर की साक्षरता दर छत्तीस दशमलव एक प्रतिशत है।
अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, राज्य की कौन सी जनसंख्या सर्वप्रथम अलीराजपुर में स्थापित हुई थी? कौन सी संस्था राज्य की? आदिवासी लोक कला परिषद, आदिवासी तीरंदाजी विश्वविद्यालय, राज्य आदिवासी खेल विद्यालय। तो राज्य आदिवासी खेल विद्यालय संस्था जो है अलीराजपुर में स्थापित हुई थी। चंद्रशेखर आजाद के जन्म से संबंधित इनमें से कौन सा स्थान है? जोबट, भावरा, अलीराजपुर, लखमनी। तो जो भावरा है वो चंद्रशेखर आजाद के जन्म से संबंधित है, अभी हमने पढ़ा। आम के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? अभी हमने पढ़ा है जोबट, मयूरवाड़ा, कट्ठीवाड़ा या भावरा। तो आम के लिए प्रसिद्ध स्थान है कट्ठीवाड़ा। कौन सा है आम के लिए प्रसिद्ध स्थान? कट्ठीवाड़ा। मान परियोजना कहाँ पर है? तो मान परियोजना किस स्थान पर है? जोबट में। आजाद नगर किस स्थान का नाम है? अभी हमने पढ़ा 2007 में नाम बदला है, तो किसका बदला है? जोबट, मयूरवाड़ा, कट्ठी नगर या भावरा। तो भावरा का नाम आजाद नगर किया है। सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला मध्य प्रदेश का कौन सा है? सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला है मध्य प्रदेश का अलीराजपुर। एक और फ्रेंड बात, अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं तो इसका कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर दीजिएगा कि सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला मध्य प्रदेश का जिला है कौन सा? अलीराजपुर। लेकिन वो कितना है, सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात कितना है, आप ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे दीजिएगा। अगर आपको नहीं आता है तो गूगल से देखिएगा, फिर आंसर दीजिएगा। इससे आपको क्या होगा कि ये याद हो जाएगा। सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला मध्य प्रदेश का जिला अलीराजपुर है, तो अलीराजपुर का शिशु लिंगानुपात कितना है, आपको ये मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। सो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और ऐसे ही हम हमारे पूरे मध्य प्रदेश के ज़िले इसी तरह पढ़ेंगे। पहले डिटेल स्टडी करेंगे, फिर उसका वस्तुनिष्ठ पढ़ेंगे। इससे क्या होगा, आपको पूरे ज़िले की जानकारी हो जाएगी। और करीब मैंने दो दो तीन तीन बार हर फैक्ट को लिखा हुआ है ताकि आपको वो फैक्ट बिल्कुल रट जाए। अलीराजपुर ज़िले के बारे में जो जो फैक्ट है आप इस वीडियो को एक से दो बार देखिए, आपको याद हो जाएगा। आप इसके स्वयं भी नोट्स बना सकते हैं। Okay friends, thank you.